हेलो बच्चों, इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं light reflection and refraction. Okay, तो बच्चों ध्यान दो, हम डिस्कस करने वाले हैं light reflection and refraction, reflection and refraction. Okay बच्चों, तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करते हैं कि लाइट क्या होता है। ठीक है, तो बहुत ध्यान से समझेंगे हम लोग what is a light. Light क्या होता है बच्चों, ध्यान देना है। Such a form of energy, such a form of energy which enables us to see the objects, objects around us by affecting the retina of our eye, retina of our eye. Clear है? मतलब लाइट एक ऐसी एनर्जी है जो हमारे आई की रेटिना को अफेक्ट करके हमारे आसपास की चीज़ों को दिखाने में हमारी मदद करता है, हेल्प करता है। उस फॉर्म ऑफ एनर्जी को हम लोग क्या कहते हैं, लाइट कहते हैं। ओके बच्चों, तो लाइट समझ में आ गई, ये एक एनर्जी होती है। अब इसमें हमें दो बातें समझनी है, क्लियर है। पहली बात तो ये समझनी है कि रे ऑफ लाइट क्या है। क्या चीज़ बच्चों, रे ऑफ लाइट। ओके, तो रे ऑफ लाइट क्या होता है बच्चों, एक ऐसी स्ट्रेट लाइन जो लाइट के प्रोपेगेशन की डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करती है, that is called as ray of light. So this is ray of light. इधर को एरो बना मतलब light ray left to right जा रही है, और अगर किसी ने इधर को एरो बना दिया मतलब light ray right to left जा रही है। गॉट दिस। अब यहीं पर हम बात कर लेते हैं बच्चों बीम ऑफ लाइट या बंडल ऑफ लाइट कह सकते हैं। तो बीम का मतलब क्या होता है, दो या दो से अधिक इक्विडिस्टेंट पैरेलल को डायरेक्शनल लाइट रेज जो होती हैं बच्चों, ये बीम फॉर्म करती हैं और इसे हम लोग क्या कहते हैं, बीम ऑफ लाइट कह लेते हैं। क्लियर है। एक और बात यहाँ पे ध्यान रखनी है बच्चों कि जो लाइट है ना, light travels in a straight line, light travels in a straight line. Light जो है एक स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करती है, ये इसकी प्रॉपर्टी के अंतर्गत आ जाता है। दूसरी बात ध्यान रखनी है, जो स्पीड ऑफ लाइट है, speed of light in air is C से रिप्रेजेंट करते हैं and its value is three into ten to the power eight metre per second. ये स्पीड ऑफ लाइट होती है इन एयर और स्पेस। गॉट दिस बच्चों, इतनी बात आपको समझ में आ जाती है कि लाइट क्या है, रे ऑफ लाइट क्या है, बीम ऑफ लाइट क्या है, और लाइट एक स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करती है और speed of light three into ten power eight metre per second होती है। गॉट दिस बच्चों, इतनी बात आपको समझ में आ जाती है। क्लियर है।
अब हम यहाँ पर बात कर लेते हैं REFLECTION OF LIGHT क्या है, बहुत ध्यान से सुनेंगे। ओके बच्चों, तो REFLECTION OF LIGHT क्या है ध्यान देना है। इसमें क्या होता है बच्चों, when a light ray is incident on a reflecting surface, on a reflecting surface, comma, it is turned back in the same medium, in the same medium, which is called REFLECTION OF LIGHT, जिसे ही हम क्या कह लेते हैं बच्चों, REFLECTION OF LIGHT कह लेते हैं। गॉट this? जैसे मान लो ये क्या है, एक प्लेन रिफ्लेक्टिंग सरफेस हमने ले लिया, this is S S dash. Clear है बच्चों? और ऐसे मान लो कोई एक लाइट रे आई यहाँ पर टकरा रही है, ऐसे लाइट रे आके यहाँ पे टकरा रही है, तो यहाँ पे टकराते ये हो जाता है ओ, इसे हम कहते हैं पॉइंट ऑफ इंसिडेंस। क्या कहते हैं बच्चों? This is known as point of incidence कहलाता है, ठीक है। और ये क्या होती है, I L R होती है, इंसिडेंट लाइट रे होती है। और इस सरफेस पर इस पॉइंट के साथ हम एक नॉर्मल ड्रॉ कर लेते हैं, this is N N dash, इसको हम लोग कहते हैं बच्चों नॉर्मल। क्या कहते हैं? नॉर्मल। और नॉर्मल के साथ ये एक एंगल बनाती है जिसे आई कहते हैं, and this is known as angle of incidence. क्या कहलाता है बच्चों ये? This is known as angle of incidence कहलाता है। और जब ये टकराती है तो ये लाइट रे इसी मीडियम में ऐसे वापस चली जाती है। कैसे चली जाती है? वापस चली जाती है। इसे हम कहते हैं रिफ्लेक्टेड लाइट रे। क्या कहते हैं? रिफ्लेक्टेड लाइट रे। ये भी नॉर्मल के साथ कुछ एंगल बनाता है, इसे आर से रिप्रेजेंट करते हैं, and this is known as angle of reflection. इसको क्या कहा जाता है बच्चों? एंगल ऑफ REFLECTION कहा जाता है। गॉट this? समझ आ गया होगा सभी को। So this is all about REFLECTION OF LIGHT। यानी कि जब लाइट रे चल रही हो उसके रास्ते में अगर कोई रिफ्लेक्टिंग सरफेस आ गया तो जैसे ही वो उससे टकराएगा तुरंत वहीं से वापस उसी मीडियम में चला जाता है। इस फिनोमिना को, इस इंसिडेंस को, इस घटना को, इस प्रोसेस को ही हम लोग क्या कहते हैं बच्चों? REFLECTION OF LIGHT कहते हैं, ठीक है। तो ये बात समझ में आ जाती है। याद रहे जब भी हम लाइट का चैप्टर पढ़ेंगे और जो भी डायग्राम बनाएँगे उसमें हम एरो मार्किंग जरूर करेंगे, क्योंकि एरो मार्किंग ही कंफर्म करता है कौन सी इंसिडेंट लाइट रे और कौन सी रिफ्लेक्टेड लाइट रे। Got this? अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं बच्चों laws of REFLECTION OF LIGHT, laws of REFLECTION OF LIGHT। तो लाइट के REFLECTION के कुछ लॉज होते हैं, उनकी हम बात करते हैं। तो there are two laws. First law ये है बच्चों, incident light ray comma reflected light ray and normal, normal at the point of incidence, at the point of incidence all these three lie in the same plane. ये तीनों एक ही प्लेन में लाई करते हैं। जैसे देखो इंसिडेंट लाइट रे, रिफ्लेक्टेड और नॉर्मल, ये तीनों ही इस प्लेन ऑफ बोर्ड में लाई कर रहे हैं। आप अपनी कॉपी में बनाओगे तो प्लेन ऑफ पेपर में लाई करेगा, ठीक है। और दूसरा लॉ ये है बच्चों कि angle of reflection is always equal to angle of incidence, यानी कि कभी-कभी सीधा आर इक्वल टू आई लिख दिया जाता है। Got this? So this is second law of reflection of light. कहने का मतलब ये है कि जब भी कभी लाइट रे का REFLECTION होगा तो उसमें हमेशा एंगल ऑफ REFLECTION जो होगा वो एंगल ऑफ इंसिडेंस के ही इक्वल रहेगा। So this is known as law of reflection. Clear है बच्चों, बात समझ में आ गया होगा। तो अब हम आगे बात करने वाले हैं केस ऑफ नॉर्मल इंसिडेंस। किसकी बात करेंगे प्यारे बच्चों? अब हम बात करने वाले हैं केस ऑफ नॉर्मल इंसिडेंस की। क्लियर है? तो let's see what is the case of normal incidence. Normal का मतलब होता है perpendicular incidence. Normal means perpendicular incidence का केस क्या है, इसकी हम चर्चा करने वाले हैं। ओके बच्चों, तो लेट्स सी, हम बात करने वाले हैं अब case of normal incidence. Case of normal incidence, ठीक है बच्चों, हमने मान लिया कि ये कोई अपने पास plane reflecting surface S S dash है, ओके, और यहाँ पर ये पॉइंट ऑफ इंसिडेंस है, और ये हमने मान लिया कि ये इस पॉइंट पर क्या है, नॉर्मल है, N N dash, okay, and O is the point of incidence. Got this? कोई लाइट रे नॉर्मली आ रही, मतलब बच्चों ये इसी लाइन के अलोंग आ रही है, इस पर नॉर्मल इंसिडेंस हो रहा है, 90 डिग्री बनाते हुए ये इंसिडेंट हो रही है। क्लियर है बच्चों? तो अपन को यहाँ पे जानना होगा कि what is the angle of incidence here, यहाँ पर एंगल ऑफ इंसिडेंस की वैल्यू कितनी है। तो इसके लिए आपको जाना होगा कि what is the definition of angle of incidence. तो बच्चों ध्यान देना है, definition of angle of incidence ये होता है कि the angle between incident light ray and normal. तो ध्यान देना यही नॉर्मल है और यही इंसिडेंट लाइट रे है, तो यहाँ पर बच्चों एंगल ऑफ इंसिडेंस आई क्या हो जाएगा, जीरो। तो जब angle of incidence I zero हो गया तो by the law of reflection, चूंकि आर इक्वल टू आई होता है, तो आर भी कितना हो जाएगा, जीरो डिग्री। <coughs> और ये तब पॉसिबल है जब इससे टकरा करके उसी पाथ से वापस चली जाए, रिफ्लेक्टेड लाइट रे ये हो जाए, यानी कि ये इंसिडेंट लाइट रे है और ये क्या है, रिफ्लेक्टेड लाइट रे है। क्लियर है? तो क्या होता है इस केस में, in this case light ray retraces its own path. Light ray अपने खुद के पाथ को क्या करती है, रिट्रेस करती है, यानी कि टकराने के बाद जिस पाथ से आई हुई होती है उसी पाथ से वापस चली जाती है। So this is all about case of normal incidence. Okay बच्चों, अब इसी पर एक हम क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पर हम एक क्वेश्चन लेते हैं। हमने कह दिया बच्चों कि if the reflected light ray is perpendicular to the incident light ray, then find, then find angle of reflection and angle of incidence. ये क्वेश्चन है, इसको सॉल्व कैसे करोगे बच्चों, देखो ध्यान से। हमने मान लिया ये कोई प्लेन रिफ्लेक्टिंग सरफेस ले लिया यहाँ पर, ठीक है, ये प्लेन रिफ्लेक्टिंग सरफेस हो गया, और ऐसे कोई एक लाइट रे आई, ठीक है, ये कह रहा है कि ये लाइट रे जो है इंसिडेंट लाइट रे की परपेंडिकुलरली जा रही है, यानी कि ये हो गई रिफ्लेक्टेड लाइट रे, तो ये दोनों एक दूसरे के कैसी हैं, परपेंडिकुलर हैं। तो कह रहा है एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ REFLECTION बताओ। ओके बच्चों, तो क्या करते हैं, इस पॉइंट ऑफ इंसिडेंस पर हम एक नॉर्मल ड्रॉ कर लेते हैं। तो लेट्स ड्रॉ नॉर्मल हेयर, यहाँ पर हमने एक नॉर्मल ड्रॉ कर दिया एन एन डैश। ओके बच्चों, हम मान लेते हैं ये एंगल क्या है, एक्स है, तो by the law of REFLECTION ये एंगल भी क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा। But as per the question x plus x कितना है, 90 डिग्री, तो टू एक्स इक्वल टू कितना हो गया, 90 डिग्री, तो एक्स इक्वल टू हो गया 45 डिग्री। इसका मतलब जो आई है वही आर है, और वो कितना आ गया बच्चों, 45 degree. So this is the answer for this question. ऐसे कोई भी क्वेश्चन टर्न किया जा सकता है कि मान लो रिफ्लेक्टेड लाइट रे और इंसिडेंट लाइट रे के बीच का एंगल 120 डिग्री है, 60 डिग्री है, 80 डिग्री है, 90 डिग्री है और 120 डिग्री है, 110 है, तो उनके लिए एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ REFLECTION निकालो। तो different different variety of question आप सेल्फ मेड कर सकते हैं और उन्हें सॉल्व कर सकते हैं। गॉट दिस बच्चों? तो ये था case of normal incidence and laws of REFLECTION और उस पर बेस्ड इलस्ट्रेशन। ओके, अब हम बात करते हैं बच्चों कि ऑब्जेक्ट क्या होता है। क्लियर है? तो बच्चों ध्यान देना, ऑब्जेक्ट जो है ना, मेनली जो ऑब्जेक्ट है वो दो टाइप के बेसिस पर कैटेगराइज किया जाता है। तो पहला होता है on the basis of, on the basis of production of light, on the basis of production of light, यानी कि लाइट के प्रोडक्शन के बिहाफ पर ऑब्जेक्ट कितने तरह का होता है। और दूसरा हो जाता है on the basis of, on the basis of size. ठीक है, तो बच्चों on the basis of production of light के आधार पर ऑब्जेक्ट दो तरह के हो जाते हैं। एक हो जाता है आपका ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट, कौन सा, ल्यूमिनस, ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट, और दूसरा हो जाता है बच्चों नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट। क्या हो जाता है, नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट। ओके बच्चों, तो ध्यान देना अब ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट क्या होते हैं, which produce their own light and are visible. जो खुद की लाइट प्रोड्यूस करते हैं और विजिबल होते हैं उन्हें हम लोग ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट कहते हैं। फॉर एग्जांपल the सन, सूरज हो गया, खुद की लाइट प्रोड्यूस करता है और विजिबल होता है। फिर हम कह सकते हैं the glowing bulb, जलता हुआ बल्ब या कैंडल हो गया, ये खुद की लाइट प्रोड्यूस करता है और विजिबल होता है, तो इन्हें हम लोग ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट कह लेते हैं। और नॉन ल्यूमिनस क्या होते हैं? जो खुद की लाइट प्रोड्यूस नहीं कर, करते हैं, don't produce their own light, don't produce their own light, अपनी खुद की लाइट प्रोड्यूस नहीं करते हैं बट विजिबल होते हैं, क्योंकि वो ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट से आने लाइट रेज को रिफ्लेक्ट करते हैं। एग्जाम्पल की बात करें तो the moon, moon हो गया, एंड ऑल रेस्ट थिंग्स, दुनिया की सारी वस्तुएँ ल्यूमिनस को छोड़कर जितनी भी वस्तुएँ हैं वो सारी की सारी नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट हो जाते हैं। क्लियर है बच्चों? अब हम साइज के आधार पर अगर बात करें तो यहाँ पर भी ऑब्जेक्ट दो तरह का होता है। एक होता है आपका पॉइंट ऑब्जेक्ट, कौन सा? पॉइंट ऑब्जेक्ट। पॉइंट ऑब्जेक्ट वो होते हैं जिनके लिए लेंथ, ब्रेड्थ और थिकनेस तीनों ही क्या हो, जीरो हो, और पॉइंट ऑब्जेक्ट को ऐसे हम डॉट से रिप्रेजेंट करते हैं। क्लियर है? और नेक्स्ट आ जाता है बच्चों, यहाँ पर सेकंड की अगर हम बात कर लें तो सेकंड जो वैरायटी है साइज के आधार पर वो हो जाती है एक्सटेंडेड ऑब्जेक्ट। क्या हो जाती है? Extended object. Extended object को हम लोग इस तरह के सिंबल से रिप्रेजेंट करेंगे, ऐसे एक्सटेंडेड ऑब्जेक्ट होगा, इसमें कोई एक चीज़ जीरो नहीं रहेगी। जैसे लेंथ जीरो नहीं है तो ब्रेड्थ और हाइट दोनों जीरो हो जाएंगे, या फिर ब्रेड्थ जीरो नहीं होगा तो फिर लेंथ और हाइट जीरो हो जाएंगे, या फिर हाइट जीरो नहीं होगा तो फिर लेंथ और ब्रेड्थ क्या हो जाएंगे, जीरो हो जाएंगे। मतलब तीन पैरामीटर्स में से कोई भी एक पैरामीटर नॉन जीरो होना चाहिए तो वो एक्सटेंडेड ऑब्जेक्ट कहलाता है। गॉट this बच्चों, इतनी बात समझ में आ गई। So this is all about object. अब यहीं पर हम थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं इमेज के बारे में। किसकी बात कर लेते हैं बच्चों? इमेज की। तो इमेज क्या होता है बच्चों? ये अ पॉइंट या कह सकते हैं group of point, group of points which is obtained by real और virtual, virtual intersection of two or more reflected और रिफ्रैक्टेड लाइट रेज। क्लियर है? उसे हम लोग इमेज कहते हैं। तो बच्चों इमेज दो तरह की हो गई, एक हो गई रियल और दूसरी हो गई वर्चुअल। यानी कि जो रियल इंटरसेक्शन से बनेगा वो रियल इमेज, जो वर्चुअल इंटरसेक्शन से बनेगा वो वर्चुअल इमेज। रियल इमेज को हम लोग can be obtained on screen, इन्हें हम स्क्रीन पर ऑप्ट कर सकते हैं। जबकि जो वर्चुअल होती हैं can not be, can not be obtain on the screen, इन्हें हम स्क्रीन पर ऑप्ट नहीं कर सकते। ओके, तो बच्चों आज के लेक्चर में इतना ही। मिलते हैं अगले लेक्चर में हम लोग इसके आगे की कंटेंट के साथ, जिसमें हम लोग डिस्कस करेंगे reflection of light at spherical mirrors and formation of image, rules for formation of image and ढेर सारी बातें करेंगे। ठीक है, तब तक के लिए आप इनको रिवाइज करके रखें। Thank you for watching.